जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कैसी भी समस्या, बाधाएं, रुकावटें चली आ रही हैं तो आपने खास उपाय करना है। कई बार आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में किसी ने कुछ कर करा दिया, किसी की नज़र दोष, हाय दोष है, घर में सुख शांति का माहौल नहीं है, घर में लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा हो रहा है, नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा हो रही है, इतनी ज़्यादा परेशानियां हैं कि समझ में नहीं आता, घर के सारे मांगलिक कार्य रुक चुके हैं, बच्चे किसी भी क्षेत्र में हाथ डालते सफलता प्राप्ति नहीं होती, बच्चे कहना नहीं मानते, शिक्षा संबंधी परेशानियां, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, अच्छी नौकरी नहीं मिल पा रही, रिश्ते की बात तो बच्चों की आती है पर विवाह तक पहुंच ही नहीं पाती। ऐसा लगता है जैसे घर हमारा बंध चुका है, ग्रह दोष है या किसी ने घर बांध दिया है, किसी भी कार्य में किसी भी क्षेत्र में सफलता प्राप्त नहीं हो रही, कारोबार में बिल्कुल बरकत नहीं है, माता लक्ष्मी स्थायी रूप से वास नहीं करिए, पैसा आ तो गया मगर कहाँ कैसे खर्च हो गया पता ही नहीं चला। इस तरह की परेशानियां अगर आपके घर में हैं तो आप एक शुक्रवार का अचूक सा उपाय है, आप ज़रूर कीजिए। आप सभी जानते हैं कि जैसे कि लौंग, मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो लौंग है ना, पूजा पाठ हो या फिर तंत्र मंत्र क्रिया हो, किसी में भी लौंग का बहुत ही अचूक उपाय और टोटका होता है। जी हाँ, लौंग से आप भगवान को प्रसन्न कर सकते हैं। पूजा में, जोत में जब भी आप अगर लौंग डाल के दो प्रज्वलित करते हैं तो आपके घर की वैसी भी सारी समस्याएं दूर हो जाती। कपूर के साथ अगर आप लौंग जलाते हैं तो घर की सारी नेगेटिविटी दूर हो जाती है, घर में सारा मंगल कार्य शुरू हो जाता है, घर में जितनी भी परेशानियां वो दूर होती है। तो ये छोटे-छोटे से उपाय लौंग के हैं। लौंग बहुत ही शक्तिशाली है, पुराने समय से ही लौंग का कई उपाय और प्रयोग किया जाता है, पूजा पाठ में भी और तंत्र मंत्र की क्रिया में भी। तो आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ जो अगर, अगर आपके घर में भी इस तरह की कोई भी परेशानी है तो आप इस उपाय को अवश्य कर सकते हैं। आपने रात के समय शुक्रवार के दिन क्या करना है, गाय का जो उपला होता है आपने उपला ले लेना है, उसे आप पहले गैस पे रख के जला लीजिए। फिर आपने करना क्या है, उस उपले के ऊपर आपने 12 लौंग लेनी है। जी हाँ, आप 12 लौंग लेंगे और उसके ऊपर रख देंगे और दो कपूर रख के जला देंगे और फिर इसकी जो धुनी है वो आपने पूरे घर में दिखानी है। और साथ में आप इस पर थोड़ी सी, जिस भी बच्चे के ऊपर अगर कोई परेशानी आ रही है या आपके जीवन में किसी तरह की कोई समस्या है या कोई दिक्कत चली आ रही है तो आपने थोड़ी सी पीली सरसों जो होती है वो एक चुटकी इस पर और डाल दीजिए। इसके बाद आप इसकी धुनी पूरे घर में दिखाइए, आपके घर की जितनी भी नेगेटिविटी है वो दूर होगी। आपका घर अगर बांध दिया है किसी ने तो वो खुल जाएगा, सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। बहुत ही अचूक सा ये उपाय आप, आप अवश्य कीजिए। आप मुझे आगे दीजिए, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के बहुत ही सरल अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्ण।